नमस्कार दोस्तों नोखरी जान करें के यूटूब चेलिन में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इस रो में निकली सीधी परती 2020 में दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि बहुत अच्छे पद है यह वेकेंसी बिल्कुल सीधी बढ़ती है इसके अंदर ड्रावर, फायर में, कुक, केटरिंग में और चपड़ासी इस परकार के बहुत सारे पद है मैंने यहां पर लगबग पांच पदों को यहां पर दिखाया लेकिन जब आप नोटिपिकेशन देखेंगे तो वहां पर बहुत सारे पद मिलें कैω इसके साथ जो तोदोस्तों, उमर्षीमा के बारे में बात करेता है तो यहां पर अगर आपके ओमर्षीमा 18 साल हो चुकी है और आप 35 स से कम है तो आप यहां पे फोरुम बढ़ सकते है ऐसे 70 साल यहां पर उमर्षीमा रखी गई है और इस दो जो विबाग है इस दो आय की और यहां पर दोस्तों आप इसका नोटिपिकरिकरिशन देख सकते हैं इस रो के पद्दू के लिए भरे आविदन यहां पर इस रो में वेकेंस निकले सरकाई नोखी के तलाज कर रहे हैं युवाओं के लिए शांदार मोका सामने आया भारतिक अंत्रिक्स अनुसंदान सं और इस रहना थेक्निशेन ड्राफ्ट में टेग्निशेन असिस्टेंट शांट्टिकिश्ट रावरिडी ऐस्टेंट हिंद्य टाइपीज केटरिंग अटेम्न अटेंड MBip कूच लाइस्ट टेस्ट और फायर में पद्दू पर लाइट वीकल और यहां पर दो परकार के बिद्रावर के भी पद है यहां पर सेख्षिक योगिता के बारें बात के लिए ग्रेजुएट के साथ परतम सेड़ने से लाइबरे साइस हैं लाइबरें पॉर्म में साइंस में किसी मानित प्राफ्ट यूनिवर्शिटे मास्टर डिग्री होना जरूरी है साइंटिपिंग एसिस्टेंट के लिए किसी मानिता प्राफ्ट विश्यू विद्याले संस्तान से परसंगिंग विसे में परतम सेड़ने से ग्रेजुएट होन होना चाहिए यहां पर देख सकते हैं जो ड्रावर और फायरमेन का पद्दा उनके लिए है उच्छुक उमिद्वारों के पास कि योगिता होना चाहिए अब आविदन पीस के बारें बात कर जनरल ओविश्योड ओमिद्वारों के आविद्वारों के लिए छूट दी गई गई है उमर शिमा देख सकते हैं आप टेकनिकल एसिस्टेंट साइंटिपीक एसिस्टेंट लाइबर एसिस्टेंट टेकनिशन ब के बीच होने चाहिए हिंदी टाइप इस और के पद्दू के लिए उम्मिद्वार के आए 18-28 वर्ष के बीच होने चाहिए जबकि फायर मेन एक के पद्दू के लिए उस्टेंट आप देख सकते हैं चैहमार 2020 इसके लाश्ट एस्ट आप शेमार तक इसके पोरम बढ़ सकत अगर दोस्तों यह वीडियो चलागा तो वीडियो लाइक कर दीजियो चैनल पर पहले बार आरे तो चैनल को सब्सकार्व पास जो गंटिका बटना उसे जरूर दुबहेएगा थेंक्सूरा चिंदी शुडियो लगाईज